सभी को जैहिन, जैहिन सैत्यू आप देख रहे कमांडो फिचकल एकने में गांधी मैदान पतना का इडूब चनल और आज भी हार पली से की जर तिन सो एकानवे बैच का टाइमिंग हुआ और ये वीडियो से पहले आपको टाइमिंग का वीडियो अपलोड कर दिया गया है आप वीडियो को बढ़िया से देखे होंगे कि किनका टाइमिंग कितना गया है और इस वीडियो में वही टाइमिंग पुछेंगे कि पिछले टाइमिंग में आपका कितना टाइमिंग गया और इस बार कितना टाइमिंग घटा कि आपका टाइमिंग उतना ही अस्तागीत है तो इसी टोपिक पे चर्चा करेंगे तो पूरे वीडियो में बने रही है और जो भी भी हार्पली से 2391 में पैच के लिए त्यारी करना चाहते है तेरा तारीक से याने दसहरावाद से नया ब प्रति जूरना चाहते है उस बैच में आप आकर जूर सकते हैं 100 परसें फिजिकल का गरांटी है सही ढंग से मेनत करवाया जाएगा सही वर्काउट करवाया जाएगा और वर्काउट जो प्लान है वो हमारा हर सप्ता का वर्काउट चेंज रहाता है इस दिन यह कि यह तभी आपका मेरिट बनेगा आपको पता है कि फिजिकल वैसिस पर आपका मेरिट है तो चले पुछ से इन लोग का टाइमिंग क्या है आए इदर है कहां गया चार चालेश चार चालेश लगा एक बार जोगदार कालिक फिर से नाम है और इनका अगने बीर में भी रिजल्ट है और बिहार प्रिस का भी एकजाम दिए ठीक है तो इनका जो टाइमिंग गया है चार मीनट चाथिस सेगंड टाइमिंग गया ठीक है तो इनके लिए एक बार जोड दार्तारिक कि यह एक्जाम नहीं दिये है किसी भी चीज में रिजल्ट नहीं है एथलेटिक्स के लरके है ऐसा कुछ नहीं है अगनी बिर में भी इनका रिजल्ट है और भी हार प्रेस का भी एक्जाम दिये है ठीक है तो इनके लिए फिर से एक बार जोड़दारता ले आशा करते हैं कि नेक्स टाइमिंग में चार तीस लगे क्या उमिधाना चले इदर आईए क्या नाम है विनाय कुमारी से तो आप प्रचीत होंगे पिछले वी वीडियो में किन्दा टाइमिंग है आज पांच दस गया इनके लिए बार जोड़दारता ले पांच दस गया यानि फुट्टी मार्च आराम से उठाएंगे कहीं से भी कोई रोक ठोक नहीं है रनिंग में ठीक है चले फिर से एक बार जोड़दारता ले इनके लिए बोलो कितना गया टाइमिंग पांच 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 सेगन जोड़दारता ले इनका टाइमिंग पांच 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 सेगन गया ठीक ह बहुत पीछे जाईएगा देर दो महिने पीछे वोला वीडियो में आपको दिख जाएगा इनका प्रैक्टिस और इनका टाइमिंग तो बहुत मेनत किये है और सही तरीका से मेनत करवाया गया वर्काउट सही तरीके से करवाया गया उसका आज रिजल्ट है कि पांच मिनिट पांचकनी लगा है फिर से एक बार जोरदार ताले इनके लिए इसके बारे में भी बता देते है जब यह आय थे इनका छे पांच छे दस छे पंदरा जाता था आज आज कितना गया है पांच बिस पिछले टाइमिंग पांच बिस पिछले टाइमिंग में गया था याने एक सब्ता डेर सब्ता पीछे इनको प्रैक्टिस करवाए दो दिन स्लो फास्ट करवाए बीक में स्लो फास्ट रेनिंग ऐसा रेनिंग है जिससे कि आपका टाइमिंग देखते ही देखते डिक्रीज हो जाएगा ठीक है तो सही धंग से मेनद कीजिए जैसी ये मेनद कीए चले इनके लिए फिर से एक बार जोरदार ताली मनिश के लिए ये भी विहार प्लीज से कीज़र तिन से कान में बैच के लिए त्यारी कर रहा है ना करवाया जा रहा ना सही से अश्याम की द्वाजार रहा है चेवारा फिछ़ना रहा था फिर से इनके बार एक बार जोरदार ताली मिनेजिए क्या आपकेश्फ जोरदार ताली कंद लिए 15 जोरदार ताली भ्योंيا को डिकत पर आल ने हैं य विह ह्यारम है और यह अच्छे से प्रचीत है पिछले भी वीडियो में आप देखे होंगे इनको SSCGD फिजिकल भी क्वालिफाई है और बिहार प्लिस के लिए टाइमिंग दिया है SSCGD में जाके यह वहाँ पे फर्स्ट बंदा थे जैसे 20, 25, 30, 100, 1500 जो भी बैच वहाँ पे दोराय जाता है उनमें सबसे पहला लर्का थे है क्या टाइमिंग गया आजाबता है पांच बत्तिस है पांच बत्तिस जोर दार ताली इनके लिए SSCGD का फिजिकल क्वालिफाइ करने के बाद भी हिम्मत नहीं आ रहे बिहार प्लिस के लिए प्रेक्टिस कर रहे है और इनका टाइमिंग पांच बत्तिस गया अभिशेक कुमार ये भी हमारे SSCGD के एस्टडेंट है और बिहार प्लिस का भी जाम दिये फिजिकल प्लस मेडिकल फिट है ग्राउंड फिट है जोर दारताली एक बार अब सेके लिए कितना टाइमिंग गया है पांच मिनेट 26 सेकेंड टाइमिंग गया यानि 30 मार्क्स उठा रहे है और कोशिस करेंगे कोशिस नहीं मेहनत सही से करवाया जाएगा 50 मार्क्स भी यह उठाएंगे फिर से अब शेके लिए एक बार जोर दारताली फिश्रा टाइमिंग किता गया था दिये से कितना टाइमिंग गया 26 एक बार इनके वी जोरदार ता ले से मिनट 22 सेकेंड गया पहस्योँ से कोई दिक्कत अर्ब पाँच मिनट 22 सेकंड पिछला टाइमिंग था अगर आपको लग रहा है कि जूट बोल रहे है कि पिछला टाइमिंग था और दस दिन ही पंदरा दिन में की से इतना टाइमिंग कम गया जाइए पिछला विडियो इठाइए पिछला टाइमिंग के और जाके लाइन से देख लिए इनका सही बतार है पाँच मिनट चौमेंट सेकंड गया था आज ये 5 इनका टाइमिंग गया कहीं न कहीं ये मेहनत किये सही तरीके से कलकच होई आज जिनका पांच 32 गया है फिर से एक वर सोनू के लिए जोरदार ताले क्या नाम है परदिव कुमार कितना टाइम गया था 6-20 कोई दिक्कत पर लिशानी प्रैक्टिस में उमीद है कि पिछले वर 6 के अंदर आएंगे पुराउमीद है ना क्यानाब है परणव कुमार जा और इनके बारे में ही बता दे कि S-S-Z-D में फिजिकल मेडिकल ग्राऌड फिट है एक वर परणव के लिए जोरदार ताले और C-P-O में भी इनका रिजल्ट है सि-P-O के लिए प्रैक्टिस कर रहे है 10% guarantee है कि उसमें भी ground fit होकर आएंगे ठीक है बिहार पुलिस का भी exam दिये है और उम्मीद रखते है बिहार पुलिस में 6 मिनिट के अंदर अभी आ रहा है यानि 20 मार्क सभी उठा रहा है उमेद रखते है कि 40 से 50 मार्क ये भी उठाएंगे बिहार पुलिस के लिए फिर से एक पाच मिनिट 21 सेकेंड भी कोई खराब टाइमिंग नहीं होता है एक बार सुधान्सु के लिए जोरदार ताले और हमारे पास अगनीवीर आर्मी के लिए तैयरी कर रहे है और मात इनका 15 दिन से 20 दिन हुआ होगा है 14 दिन हुआ है 14 दिन भी इनको मैनत करवा है सही डंग से मैनत कि और पाच मिनट 21 सेकेंड का इनका दौर अभी बना हुआ है चले इनके लिए एक बार जोरदार ताले क्या नाब है अब इससे कुमर कितना टाइमिंग गया पाच मिनट 29 सेकेंड जोरदार ताली अब इससे के लिए फर्स टाइमिंग था कोई दिक्कट परिसानी आर्मी अगनीवीर के लिए प्रैक्टीस कर रहा है तो जो भी अबरती बिहार प्लिस अगनीवीर सिपयो के लिए त्यारी करना चाहते हैं और सही धंक से चाहते हैं कि प्रोपर मेरा टाइमिंग गम हूँ अब माल यह संसा तो बहुत सारा संसा बहुत जग आपको करवाया जागा कहीं पर भी नहीं करवाया जागा यह गारंटी के साथ बोलते हैं यह हम नहीं हमारे लर्के लोग ही बोलते हैं तो फिर से मिलेंगे नेक शुड़ी में जैहिंद बंदे मातरम भारत माता की जै